Hello everyone and welcome to Instant Biology by Doctor Neelabh. आज जिस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं वो है माइक्रोसैटेलाइट और Short Tandem Repeats. क्या होते हैं Microsatellites या इनको Short Tandem Repeats क्यों बोला जाता है, उसके बारे में आज बात करेंगे। एक तरीके से जेनेटिक मार्कर्स हैं ये। हम लोग ऑलरेडी जेनेटिक मार्कर्स के बारे में बात काफ़ी कर चुके हैं, जैसे कि हम लोगों ने ए एफ एल पी के बारे में रिसेंटली बात की थी, आर ए पी डी के बारे में बात कर चुके हैं, आर एफ एल पी के बारे में बात कर चुके हैं। तो उसी कैटेगरी के ये भी जेनेटिक मार्कर्स हैं, उनके कुछ स्पेसिफिक फीचर्स हैं और बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं किसी भी इंडिविजुअल को पहचानने में। तो चलिए देखते हैं इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। सबसे पहली चीज़ क्या है कि ये यूकैरियोटिक जीनोम्स के अंदर मेनली पाए जाते हैं। यूकैरियोटिक जीनोम्स, यूकैरियोट्स का मतलब तो आप ज़रूर जानते होंगे। यूकैरियोट्स मतलब हायर ऑर्गेनिजम्स, जैसे कि मैं हूँ, जैसे कि आप हैं, जैसे कि एनिमल्स हैं। ज़्यादातर जो हायर ऑर्गेनिजम्स हैं वो यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स, और उनके अंदर उनके जो जीनोम्स हैं उसमें ये Microsatellites या Short Tandem Repeats जो है वो पाए जाते हैं। Repetitive heterogeneous classes of non coding DNA, ये जो कुछ प्रॉपर्टीज़ जो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ ये एक कॉमन प्रॉपर्टीज़ हैं एक क्लास की, जिसको हम लोग सिंपल सीक्वेंस लेंथ पॉलीमॉर्फिज्म या एस एस एल पी बोलते हैं। सिंपल सीक्वेंस लेंथ पॉलीमॉर्फिज्म या एस एस एल पी बोलते हैं। उनके ये कैरेक्टरिस्टिक हैं और इसी एस एस एल पी क्लास के अंदर आते हैं आपके मिनी सैटेलाइट और माइक्रो सैटेलाइट। हम लोगों को आज फोकस करना है माइक्रो सैटेलाइट पे। तो ये यूकैरियोटिक जीनोम्स के अंदर पाए जाते हैं S S L Ps. Repetitive heterogeneous classes of DNA. Repetitive का मतलब तो आप जानते ही हैं, रिपीटेशन हो रहा है, एक जैसी चीज बार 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 अकर अकर हो रही है तो उसको हम लोग रेपिटेशन बोलते हैं। तो repetitive heterogeneous, heterogeneous classes of, heterogeneous मतलब अलग अलग जैसे classes of non coding DNA. ज़्यादातर केसेस में ये नॉन कोडिंग डीएनए का ही पार्ट होते हैं। और नेक्स्ट पॉइंट क्या है, विद इन और बिटवीन जीन्स, दो जीन्स के बीच में पाए जा सकते हैं और या फिर उनके अंदर भी पाए जा सकते हैं, लेकिन क्लासेस जो है नॉन कोडिंग डीएनए टाइप ही होगा। आइए अब बात करते हैं कि जो सीक्वेंस जिसकी बात हम कर रहे हैं, जो रिपीट हो रहा है, सपोज करिए ए टी सी बार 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 रिपीट हो रहा है, A T C, A T C, A T C, A T C, ये बार बार रिपीट हो रहा है। सपोज करिए कि ये, अ, पचास बार रिपीट हो गया, A T C, A T C, A T C, A T C, A T C. तो ये क्या हो रहा है, यहाँ पे एक इंडिविजुअल के अंदर मान लीजिए कि वो 30 टाइम्स रिपीट हुआ और किसी और इंडिविजुअल के लिए मान लीजिए वो 50 टाइम्स रिपीट हुआ, तो आप देख पा रहे हैं ना कि लेंथ में पॉलीमॉर्फिज्म देखने को मिली। एक जगह ये 30 इत-, इतना फ्रैगमेंट है जिसमें ये 30 एक इंडिविजुअल के अंदर सेम लोकस पे ये 30 टाइम्स रिपीट हुआ, दूसरा इंडिविजुअल है जिसके अंदर ये 50 टाइम्स रिपीट हुआ सेम लोकस पे। तो ज़रा सोच सकती है कि इसमें क्या हुआ, लेंथ जो है वो काफ़ी इंक्रीज हो गई। इसीलिए हम क्या कह रहे हैं, सिंपल सीक्वेंस लेंथ पॉलीमॉर्फिज्म। इसकी लेंथ जो है उसमें हमें पॉलीमॉर्फिज्म देखने को मिल रहा है। पॉलीमॉर्फिज्म मतलब क्या होता है, बहुत सारे फॉर्म्स देखने को मिल रहे हैं। किसी के अंदर ये 30 टाइम्स रिपीटेड है, किसी के अंदर 50 टाइम्स रिपीटेड है, किसी के अंदर 10 ही टाइम्स रिपीटेड है। तो इस चीज़ को हम लोग पॉलीमॉर्फिज्म बोल रहे हैं। और रिपीटेड सीक्वेंस की लेंथ के वेरिएशन की वजह से ये जो, अ, बन रहा है, जो स्ट्रक्चर बन जा रहा है, इसको हम लोग सिंपल सीक्वेंस लेंथ पॉलीमॉर्फिज्म या शॉर्ट में इसको एसएसएलपी भी कहते हैं। अब थोड़ा सा डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं कि एसएसएलपी कितने टाइप के होते हैं। तो याद रखिएगा एसएसएलपी यानी कि सिंपल सीक्वेंस लेंथ पॉलीमॉर्फिज्म दो टाइप के होते हैं, सिंपली दो टाइप के होते हैं, जिसमें से एक है मिनी सैटेलाइट और एक है माइक्रो सैटेलाइट। ठीक, एसएसएलपी दो टाइप के हो गए, जिसमें कि एक हो गया मिनी और एक हो गया माइक्रो सैटेलाइट। अब आप इतनी बात तो जरूर जानते हैं कि माइक्रो जो है वो मिनी से छोटा होता है। ठीक, माइक्रो जो है वो मिनी से छोटा होता है। तो याद रखिएगा मिनी सैटेलाइट में क्या होता है, मिनी सैटेलाइट में जो रिपीटिंग लेंथ होती है, जैसे अगर मैं कह रहा हूं एटीसी बार बार रिपीट हो रहा है तो एटीसी की लेंथ कितनी हो गई, अगर मैं कह रहा हूं एटीसी रिपीट हो रहा है, एटीसी, तो इसकी रिपीटिंग लेंथ कितनी हो गई, 3। ठीक, तो ये जो है ये छोटा, बहुत छोटा चीज, बहुत छोटा सीक्वेंस है जो बार बार रिपीट हो रहा है। वहीं मैं अगर कहूँ A T T C G T A T T G, ये बार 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 रिपीट हो रहा है, तो ये क्या होगा, ये बड़ा सीक्वेंस है। ठीक है, तो याद रखिएगा अगर जिस जो सीक्वेंस बार बार रिपीट हो रहा है उसकी लेंथ 10 टू 60 बेस पेयर के बीच में आ रही है, याद रखिए 10 टू 60 बेस पेयर के बीच में आ रही है, तो हम लोग क्या कहेंगे उसको कि वो आ रहा है मिनी सैटेलाइट के अंदर। क्यों? क्योंकि मिनी सैटेलाइट में ज़्यादा बड़ा सीक्वेंस जो है वो रिपीट होता रहता है, उसकी लेंथ जो होती है वो ज़्यादा बड़ी होती है। तो 10 से 60 अगर उसकी लेंथ है, 10 टू 60, अ, स्पेयर उसकी लेंथ है, तो आप क्या कहेंगे, मिनी सैटेलाइट के अंदर आ रहा है। वहीं अगर हम माइक्रो सैटेलाइट, जो हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है आज, माइक्रो सैटेलाइट के अंदर क्या होगा, जनरली 2 से 10 बेस पेयर का बस लेंथ होता है। 2 से, यानी कि ये जो लेंथ ए टी सी, इसकी लेंथ 3 है, तो इसमें जनरली क्या होगा कि ये two to, uh, two to ten के, अ, बेस पेयर की लेंथ के बीच में अगर आ रहा है तभी हम कहेंगे कि ये माइक्रो सैटेलाइट है। अदरवाइज अगर इससे छोटा है तो इससे कहेंगे, अगर इससे सॉरी बड़ा है, ये तो सबसे ले-, कम लेंथ है, इससे बड़ा है 60 बेस पेयर 10 टू 60 के आसपास आ रहा है, तब हम लोग क्या कहेंगे, ये मिनी सैटेलाइट के अंदर आ रहा है। चलिए ये समझ में आ गया होगा।
अब आते हैं माइक्रो सैटेलाइट के बारे में और डेप्थ में जाते हैं। मिनी सैटेलाइट के ऊपर मैं अलग से एक वीडियो डाल दूंगा। बहरहाल हम लोग माइक्रो सैटेलाइट के ऊपर आज और डिस्कस करते हैं। माइक्रो सैटेलाइट को ही हम लोग also called as simple sequence repeat बोला जाता है इसको। सिंपल सीक्वेंस रिपीट बोलने के पीछे क्या फंक्शन है, क्या रीजन है भाई? सिंपल सीक्वेंस रिपीट सिर्फ इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि इसकी लेंथ जो है वो बहुत कम है, बहुत सिंपल सा सीक्वेंस है जो रिपीट हो रहा है। A T C, A T C या C T, C T, C T या A T, A T, A T, A T, इस तरीके से कई बार रिपीट हो रहा है। तो ये इसका स्ट्रक्चर जो है वो बहुत ही सिंपल है, इसीलिए हम इसको सिंपल सीक्वेंस रिपीट के नाम से भी जान रहे हैं। दूसरा, जैसा कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी बताया था कि जो इसकी जो रिपीट हो रहा है उसकी लेंथ जो है वो केवल two to ten base pair ही है, दो से दस बेस पेयर ही है जो लेंथ जो रिपीट हो रही है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, अब यहाँ पे ये कुछ इंपॉर्टेंट या कॉमन Microsatellites के स्ट्रक्चर बता रखे हैं। जैसे कि हो सकता है कि केवल ए ही कई बार रिपीट हो रहा हो, ये एन क्या है, नंबर ऑफ टाइम्स। जैसे सपोज करिए ए एन, हो सकता है ये फाइव टाइम्स रिपीट हो रहा हो, ए ए ए ए ए ए, हो सकता है ये टी सी जो है वो एन कुछ भी रख सकते हैं, फाइव टू टेन टाइम्स। ये एन क्या कितना हो सकता है, लगभग पाँच से पचास टाइम्स हो सकता है। ये रिपीटिशन होगा, टाइम्स ऑफ रिपीटिशन वो फाइव टू फिफ्टी टाइम्स हो सकता है। तो ए भी हो सकता है, टी सी भी हो सकता है, सी ए भी हो सकता है, टी ए टी भी हो सकता है, ए ए ए सी भी हो सकता है, जी ए टी ए भी हो सकता है, सी ए टी जी भी हो सकता है। तो इतने कॉमन Microsatellites के स्ट्रक्चर्स हमने आपको यहाँ पे बता दिए। ठीक, अब क्योंकि हम लोगों ने मिनी सैटेलाइट को थोड़ा सा, अ, डिस्कस कर लिया था, तो इसलिए हम मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि ये मिनी सैटेलाइट से बेटर है कि नहीं। Microsatellites जो है वो मिनी सैटेलाइट से बहुत बेटर होते हैं। क्यों? क्योंकि हम इससे, अ, जेनेटिक एनालिसिस एक तो आसानी से कर सकते हैं, और दूसरी चीज़ क्या है कि ये इवनली स्प्रेड होते हैं। फिर से समझने की कोशिश करेंगे, माइक्रो सैटेलाइट और मिनी सैटेलाइट में बेसिकली दो जगह अंतर आता है। मिनी सैटेलाइट्स जो है वो इवनली स्प्रेड नहीं है बहुत ज़्यादा, वो कहाँ कहाँ पे ज़्यादा पाए जाते हैं, एंड्स ऑफ क्रोमोसोम पे मिनी सैटेलाइट्स जो हैं वो ज़्यादा पाए जाते हैं। तो आप खुद सोचिए कि अगर एक कोई चीज़ है जो केवल एंड पे कुछ ही एक पर्टिकुलर रीजन पे ही फोकस्ड है, और एक चीज़ है जो इवनली स्प्रेड है थ्रू आउट द क्रोमोसोम, तो हम किसको यूज़ करके अपनी जेनेटिक मैपिंग कर सकते हैं। तो समझ में आ रहा होगा आपको डायरेक्टली कि हम लोग Microsatellites ही हमारे लिए ज़्यादा फेवरेबल है in order to perform genetic analysis. इतनी बात ज़रूर समझ में आ गई होगी।
यहाँ पे मैंने लिखा भी है कि Microsatellites जो होते हैं वो इवनली स्प्रेड होते हैं। इस भी, इस, इस यही वजह है, एक तो ये वजह है कि क्यों microsatellites are more favourable, और दूसरा क्या है कि Microsatellites जो है हमें पीसीआर एनालिसिस के लिए फ्री कर देते हैं। I mean PCR analysis हम Microsatellites के केस में कर सकते हैं। आपको पता है कि पीसीआर एक बहुत ही, बहुत ही एक रिलायबल टेक्निक है, बहुत एफिशिएंट और बहुत फास्ट टेक्निक है, जिसकी मदद से हम लोग किसी भी छोटे से स्ट्रैंड का या बड़े से बड़े स्ट्रैंड का जेनेटिक एनालिसिस आसानी से कर सकते हैं, एम्पलीफिकेशन उसका आसानी से कर सकते हैं। तो अगर छोटा सा भी हमारे पास सीक्वेंस है, हमें उसके फ्लैंकिंग रीजन्स पता है, हम उसका पीसीआर रन करके हम उसकी एनालिसिस कर सकते हैं। तो ये हमें जो फ़ायदा है ये Microsatellites के अंदर मिल जा, मिल जाता है और मिनी सैटेलाइट्स के अंदर अवेलेबल नहीं है। इसलिए यही दो रीजंस हैं कि क्यों microsatellite is better than mini satellite. क्या इतनी चीज़ ज़रूर समझ में आ गई होगी। अब Microsatellites के अंदर लार्ज और स्टेबल पॉलीमॉर्फिज्म देखने को मिलता है। लार्ज मतलब बहुत ज़्यादा पॉलीमॉर्फिज्म देखने को मिलता है, कई जगह हम लोगों को अलग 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 तरीके की लेंथ देखने को मिली है और स्टेबल देखने को मिला है। स्टेबल मतलब क्या हो गया, जनरेशन टू जनरेशन वो टिका रहता है। ऐसा नहीं है कि एक जनरेशन में कुछ था, दूसरी जनरेशन में कुछ और हो गया, तीसरी जनरेशन में कुछ और हो गया, ऐसा नहीं होता। तो जो पॉलीमॉर्फिज्म, जो चेंज हमें शुरुआत पहली जनरेशन में मिला वही कंटिन्यू हो जाएगा। तो इसीलिए हमने लिखा large and stable polymorphism. Next क्या है, variations in the number of repeat units. अब बहुत सारे स्टूडेंट्स ये सोचने लगते हैं कि यहाँ पे क्या मतलब है इसका, तो मैं दोबारा इसको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि यहाँ पे कितनी बार रिपीट हुआ है उसके ऊपर चर्चा हो रही है, ना कि क्या रिपीट हुआ। देखिए, हमेशा यही सीक्वेंस या पर्टिकुलर ए टी सी जैसे मैंने बोला, यही सीक्वेंस रिपीट हो रहा होगा, इसके कंस्टिट्यूशन में कोई अंतर नहीं होगा। ऐसा नहीं होगा कि ये ए सी टी बन जाए या इस, ऐसा नहीं होगा कि ये टी ए सी बन जाए, ए टी सी ही होगा। मेरे अंदर हो सकता है टेन टाइम्स रिपीट हो रहा हो और आपके अंदर हो सकता है fifteen times twenty times repeat हो रहा हो। तो ये हमें चेंज देखने को मिलता है, यानी कि नंबर कितनी बार रिपीट हो रहा है वो हमें देखने को मिलता है। तो देखिए मैंने यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि रिपीटेड सीक्वेंस जो है वो सेम है। ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट पॉइंट है और कई स्टूडेंट के दिमाग में कंफ्यूजन रहता है। रिपीटेड यूनिट या रिपीटेड सीक्वेंस जो है वो सेम है, but variations in the number of times the sequence occurs, कितनी बार वो सीक्वेंस रिपीट हो रहा है उसमें वेरिएशन देखने को मिलता है। तो यही चीज़ मैंने यहाँ पे समझाई भी है। एक एग्जाम्पल के तौर पे लिखते हैं, जैसे कि अगर मान लीजिए एक इंडिविजुअल है, इंडिविजुअल ए इसको कंसिडर कर रहे हैं और इसके अंदर ये सी टी किसी एक पर्टिकुलर लोकस पे, किसी भी एक लोकस पे ये सी टी जो ये फ्रैगमेंट, ये सी टी सीक्वेंस है वो रिपीट हो रहा है। यहाँ पे एन मैंने नंबर ऑफ रिपीट्स को मेंशन करने के लिए लिख रखा है। अब देखिए पहले केस में मान लीजिए इंडिविजुअल ए के लिए ये सात बार रिपीट हुआ, C T C T C T C T C T seven times repeat हुआ, और वहीं पे एक इंडिविजुअल बी है जिसके अंदर ये आठ बार रिपीट हुआ। तो ये देखिए ये हमको यहाँ पे पॉलीमॉर्फिज्म देखने को मिल रहा है। C T C T C T C T का लेंथ कुल मिलाकर के एक इंडिविजुअल के लिए अलग हो जाएगा, दूसरे इंडिविजुअल के लिए वो अलग हो जाएगा। अब जरा देखिए फ्लैंकिंग रीजन का क्या कॉन्सेप्ट है। फ्लैंकिंग रीजन का कॉन्सेप्ट इसलिए पता होना जरूरी है क्योंकि हमने यहाँ पे नीचे बताया भी कि पीसीआर एनालिसिस के लिए ये इंपॉर्टेंट है। तो फ्लैंकिंग रीजन क्या है, बिल्कुल आप सही समझ रहे हैं, वही है region surrounding the microsatellite locus. Microsatellite के लोकस को सराउंड करने वाला, यानी कि जो, जो रिपीटेड सीक्वेंस है उसके जस्ट जो अराउंड जो सीक्वेंस है, जो उसके जस्ट बाद का सीक्वेंस है, उसको हम लोग फ्लैंकिंग रीजन बोलते हैं। तो ये हो गया क्लियर फ्लैंकिंग रीजन, ठीक। नेक्स्ट, अगर मैं आपको एक और एग्जांपल देना चाहूँ, अक्सर हम लोग ये कहते हैं कि इंडिविजुअल ए जो है वो होमोजाइगस है एक लोकस के लिए। देखिए आपको पता ही है कि हर एक इंडिविजुअल के पास दो क्रोमोसोम्स पाए जाएंगे, होमोलॉगस क्रोमोसोम्स पाए जाएंगे, ठीक। एक फादर की तरफ से आएगा, एक मदर की तरफ से आएगा, ये आपको आइडिया है। एक ही लोकस के लिए दो क्रोमोसोम्स हैं या दो एलील्स हैं। अगर मान लीजिए कि एक एलील जो है या एक क्रोमोसोम पे हम क्या कह रहे हैं कि वो एक पर्टिकुलर लोकस के लिए जो इंडिविजुअल है वो होमोजाइगस है, इसका मतलब क्या हो गया कि उस लोकस पे जो इंडिविजुअल है उसके अंदर सेम टाइप्स ऑफ रिपीट या सेम नंबर ऑफ रिपीट देखने को मिलेगा। जरा देखिए इंडिविजुअल ए है होमोजाइगस फॉर अ लोकस है, इसके अंदर same number of repeats on both chromosomes देखने को मिलेगा। जरा देखिए तो इसको अगर मैं बनाना चाहूँ, ये एक इंडिविजुअल ये है जिसके पास ये, ये होमोलॉगस क्रोमोसोम है, ये एक मदर के साइड से एक फादर के साइड से आया हुआ है। तो अब अगर मैं कहूँ कि इस लोकस की बात कर रहा हूँ, इस पर्टिकुलर लोकस की बात कर रहा हूँ, अगर ये जो एलील पाया जा रहा है ये होमोजाइगस एलील्स है, होमोजाइगस है, तो होमोजाइगस होने की वजह से क्या होगा, जो नंबर ऑफ रिपीट्स होगा वो सेम होगा दोनों ही क्रोमोसोम पर। देखिए एक एग्जाम्पल के फॉर्म में भी मैंने यहाँ पे लिख रखा है। होमोजाइगस कंडीशन में क्या हो गया, देखिए जरा, C T G T A G C C T, ये एक क्रोमोसोम पे पाया जा रहा है, ये दूसरे क्रोमोसोम पे पाया जा रहा है। नंबर ऑफ रिपीट्स देखिए C T C T C T C T C T C T C T करते करते हम लोग देख रहे हैं कि ये एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात रिपीट ये इस पहले वाले सीक्वेंस पे है। नीचे वाले जो दूसरा सीक्वेंस है यानी कि दूसरे क्रोमोसोम पे, याद रखिएगा मैं ये जानता हूँ कि हर क्रोमोसोम डबल डीएनए जो होगा वो डबल स्ट्रैंडेड ज़रूर होगा, बट हमने आसानी के लिए केवल एक ही स्ट्रैंड मेंशन कर रखा है। तो ये एक स्ट्रैंड है, ये एक क्रोमोसोम के अंदर दो स्ट्रैंड ज़रूर पाए जाएंगे, लेकिन हमने आसानी के लिए एक एक स्ट्रैंड रख रखा है। तो यहाँ पे देखिए इस पे भी सेवन रिपीट्स देखने को मिलेंगे, इस पे सेवन देखने को मिलेंगे, इस पे सेवन और इस पे भी हमें सेवन देखने को मिल जाएंगे। ठीक, तो ये चीज़ क्लियर हो गई, ये होमोजाइगस कंडीशन में हमें देखने को मिलेगा। ये इसका फ्लैंकिंग रीजन हो गया, जैसा कि मैंने समझाया भी था, मैंने बना करके भी दिखा दिया, ये इसका फ्लैंकिंग रीजन हो गया। आइए अब बात करते हैं हेटेरोजाइगस कंडीशन में क्या होगा। हेटेरोजाइगस कंडीशन में इंडिविजुअल बी है, जैसे कि इंडिविजुअल ए के बारे में मैंने समझा दिया, इंडिविजुअल बी है जैसे कि, तो हेटेरोजाइगस कंडीशन में क्या होगा, different number of repeats on both chromosomes, एक अलग अलग क्रोमोसोम्स पे, जैसे कि यहाँ पे सेवन और सेवन सी टी के रीजन्स रिपीट कर रहे थे, बट यहाँ पे क्या होगा, हो सकता है फादर वाले क्रोमोसोम पे सेवन हो, मदर वाले क्रोमोसोम पे हो सकता है नाइन हो। देखिए हेटेरोजाइगस कंडीशन में मैंने फ्लैंकिंग रीजन्स बना दिए और यहाँ पे देखिए एक क्रोमोसोम के अंदर, एक क्रोमोसोम में C T C T C T तीन बार रिपीट किया और इसमें देखिए C T C T C T C T एक दो तीन चार बार रिपीट किया, तो इसको क्या कहेंगे, हेटेरोजाइगस कंडीशन कहेंगे। तो एक ही इंडिविजुअल के अंदर हमको होमोजाइगस भी दिख सकती है, हमें होमोजाइगस दिख सकती है, हेटेरोजाइगस भी दिख सकती है, ये मैंने बता दिया। दूसरी इंपॉर्टेंट बात क्या है कि म्यूटेशन की रेट की बात करें, याद रखिएगा ये जो आ, हम लोग इस मार्कर की बात कर रहे हैं, सिंपल सिंपल सीक्वेंस रिपीट की जो बात कर रहे हैं, या इसको हम लोग सिंपल Short Tandem Repeats भी बोलते हैं, ये एक चीज़ इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखिएगा। Microsatellites को Short Tandem Repeats भी बोलते हैं, STR भी बोलते हैं, Short Tandem Repeats. अब जरा सोचिए कि जब म्यूटेशन हो रहा है 100 से 1000 times faster than base substitution, जब जो बेस सब्सटीट्यूशन हो रहा है म्यूटेशन में, आपने देखा होगा पॉइंट म्यूटेशन में क्या होता है, बेस एक, एक बेस था वो दूसरे से सब्सटीट्यूट हो गया, उस म्यूटेशन से ये जो म्यूटेशन है यानी कि जो सिंपल सीक्वेंस रिपीट्स के अंदर जो म्यूटेशन हो रहा है वो ज़्यादा होता है, हंड्रेड टू वन थाउजेंड टाइम्स अधिक होता है इस केस में, तो इसीलिए ये ज़्यादा बेहतर है और ज़्यादा हमें पॉलीमॉर्फिज्म इसमें देखने को मिलता है। ठीक, होता क्यों है, पॉलीमरेज स्लिपेज और अनइक्वल सेल ऑर्गेनाइजेशन या सेल डिवीजन के सेल डिवीजन के कंडीशन में ये आपको देखने को मिलेगा। पॉलीमरेज स्लिपेज एक मेथड होता है जिसमें क्या होगा, अगर बहुत ज़्यादा रिपीट्स होते हैं तो पॉलीमरेज क्या होता है वहाँ पे स्लिप कर जाता है या वहाँ पे गलती कर जाता है। C T C T C T C T के मान लीजिए पाँच रिपीट देखने को मिले थे तो वो हो सकता है एक्सटेंड करके पाँच या छः या सात बना दे, तो इसी चीज़ को पॉलीमरेज स्लिपेज बोलते हैं। इसके बारे में कहीं कभी एक अलग वीडियो बना दूंगा मैं। या अनइक्वल सेल डिवीजन के केस में भी हमें ये इस तरीके का सिंपल सीक्वेंस रिपीट्स देखने को मिल जाते हैं। ठीक, अब ये बेसिकली पॉली एलीलिक मार्कर है। पॉली एलीलिक मतलब इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि एक पर्टिकुलर जीन पूल के, के अंदर, एक पर्टिकुलर एक पॉपुलेशन के अंदर यहाँ पे बहुत सारे एलील्स, एक पर्टिकुलर लोकस के लिए बहुत सारे एलील्स रिस्पॉन्सिबल होंगे। कोई एक एलील हो सकता है सेवन रिपीट्स को शो कर रहा हो, कोई एक एलील हो सकता है नाइन को कर रहा हो, टेन को कर रहा हो, इलेवन को कर रहा हो, ट्वेल्व को कर रहा हो। इसीलिए हम इसको पॉली एलीलिक मार्कर कंसिडर कर रहे हैं। चलिए, तो अब इसको मैं एक और तरीके से दिखाना चाहता हूँ, एक और एग्जांपल के फॉर्म में अगर आप देख सकें तो देखिए ये 50 बेस पेयर का लगभग लगभग फ्लैंकिंग रीजन है। आप देख सकते हैं ए जी सी टी यहाँ पे पहले स्ट्रैंड पे five prime to three prime और नेक्स्ट ये three prime to five prime है, इसके ऑपोजिट टी सी जी ए और ये देखिए repeated sequence C T C T C T C T, एक दो तीन चार बार रिपीट हुआ और इसके opposite G A G A G A G A ये रिपीट कर रहा है। तो ये 50 बेस पेयर का ये, 50 बेस पेयर का ये और रिपीटेड सीक्वेंस कितना हो गया जी, 18 बेस पेयर का हो गया। कहने का मतलब क्या है कि जब हम इसके फ्लैंकिंग रीजन्स, किसी एक इंडिविजुअल का मान लीजिए मेरे, मेरे पास आ, कुछ एक पर्टिकुलर सीक्वेंस आ गया, तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं उसके फ्लैंकिंग रीजन की हेल्प से इस रीजन को देख सकता हूँ कि ये कितना बड़ा है। जितना ज़्यादा बड़ा होगा ये रीजन, उतना उसके बाद जेल चलाने पे हमें समझ में आ जाएगा कि इसकी लेंथ कितनी है। मॉलिक्यूलर वेट या मार्कर से हम टैली करके पता कर लेंगे कि इसकी लेंथ कितनी है, ये पता चल जाएगा। तो दो इंडिविजुअल्स में आसानी से आप अंतर करके बता सकते हो कि इस इंडिविजुअल में हमें इतने नंबर ऑफ रिपीट्स मिले होंगे और दूसरा इंडिविजुअल अलग है क्योंकि हमको इतने नंबर ऑफ रिपीट्स मिले होंगे। तो ये एक एग्जाम्पल के फॉर्म में मैंने बताया कि किस तरीके से हम लोग Microsatellites को यूज़ कर सकते हैं for the purpose of genetic analysis. अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया हो तो इसे लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much. और हाँ, एक चीज़ और, आप इंट्रोडक्शन टू बायोइन्फॉर्मेटिक्स वाला जो कोर्स है वो एक्सटेंड हो रहा है, आप उसमें इनरोल कर सकते हैं, उसको ज्वाइन कर सकते हैं, रजिस्टर कर सकते हैं। मैं जिन भी लोगों ने ऑलरेडी रजिस्टर कर दिया है उनको thanks बोलना चाहूँगा। और यही था हमारी तरफ से माइक्रो सैटेलाइट का lecture. Thank you so much, have a great day.